Assalamualaikum welcome to student tube आज की अस लेक्चर में हम बात करेंगे चिप्टर नंबर 5 एक्टराइजेशन अच्छी एफ इन स्क्वाइर रूट एक्सराइज है 5.11 कुस्चन है simplify तो चलें पर आज का question solve करते हैं तो question no.7 है 3 upon x plus 6 plus 4 upon x plus 3 minus 3 upon x plus 2 plus 4 upon x plus 5 and for all x is not equal to minus 6 minus 3 minus 2 and minus 5 ठीक है सबसे पहले हम यहाँ पर सी तरह से उतारेंगे 3 upon x plus 6 plus 4 upon x plus 3 minus 3 upon x plus 2 plus 4 upon x plus 5 अब यहाँ पर जो 3 वाले हैं वो एक तरफ ले आएंगे यानिके 3 upon x plus 6 minus 3 upon x plus 2 फिर plus 4 upon x plus 3 plus 4 upon x plus 5 अब हमने 3 का अलग LCM लेना है और 4 वालों का अलग LCM लेना है तो जब हम 3 का लेंगे तो यह हो जाएगा x plus 6 और x plus 2 x plus 6 और x plus 2 तो जो 3 है वो multiply होगा x plus 2 से और minus 3 x plus 6 है तो 1 3 होगा x plus 2 से 1 3 होगा x plus 6 है इसी तरह से यहाँ पर भी यह हो जाएगा x plus 3 और x plus 5 तो 4 multiply by x plus 5 और plus 4 multiply by x plus 3 तो इसे multiply करेंगे तो यह हो गया 3 x plus 3 2 से 6 minus 3 x अब बाहर minus है तो minus plus minus और 6 3 से 18 अपन x plus 6 और x plus 2 अब यहाँ पर 4 x plus 4 5 जा 20 plus 4 x plus 4 3 जा 12 अपन x plus 3 और x plus 5 ठीक है अब यहाँ पर जो 3 x plus का है 3 x minus का cancel और plus का 6 minus का 18 तो यह होगा है minus का 12 अपन x plus 6 और x plus 2 फिर plus अब यहाँ पर plus का 4 x plus का 4 x plus का 20 plus का 12 तो हम इसे plus कर लेंगे तो यह हो जाएंगे 8 x और plus 32 तो यह हो गया x plus 3 और x plus 5 अब यहाँ पर again lcm लेंगे तो उपर है 12 तो नीचे पहले आ जाएगा x plus 2 x plus 3 x plus 5 और x plus 6 ठीक है और अब उपर 12 है तो 12 minus 12 multiply होगा जो 4 के नीचे values है तो minus 12 हो जाएगा x plus 3 और x plus 5 से ठीक है फिर फिर plus 8 x plus 32 है वो हो जाएगा x plus 6 और x plus 2 से तो यहाँ पर minus 12 अब x plus 3 x plus 5 से होगा तो यह हो जाएगा पहले x square plus 5 x plus 3 x plus 3 5 जा 15 फिर plus 18 8 x plus 32 इसी तरहां से रहा फिर यहाँ पर यह हो जाएगा x square फिर plus का 2 x plus का 6 x और फिर 6 तूजा 12 अपॉन x plus 2 x plus 3 x plus 5 और x plus 6 minus का 12 अब अंदर मजीद solve होगा तो x square सी तरह से plus का 5 x plus का 3 x तो हो गया plus का 8 x plus का 15 फिर plus 8 x plus 32 इसी तरहां से यहाँ पर भी x square plus और plus का 2 x plus का 6 x plus का 8 x फिर plus का 12 अपॉन x plus 2 x plus 3 और x plus 5 x plus 6 अब यहाँ पर जो माइनस 12 है वो इस ब्रैकेट से होगा मल्चिप्ला है तो हो गया माइनस 12 x square plus 12 इसार 96 प्लस माइनस प्लस माइनस हो गया ठीक है माइनस 96 x प्लस 12 को 15 चेक नहीं तो माइनस प्लस माइनस हो गया यहाँ पर भी तो यह हो जाएगा 180 फिर प्लस 8 x जब x square से होगा तो हो गया 8 x cube फिर आजाएगा प्लस का 64 x square फिर प्लस 96 x plus 32 x square plus 256 x plus 384 ठीक है अब उन में आएंगे x plus 2 x plus 3 और x plus 6 ठीक है अब जो कट सकते हैं वो कार्ट देंगे यह माइनस का यह प्लस का कैंसल और जो प्लस होंगे और जो माइनस होंगे उसे प्लस और माइनस कर देंगे अब यहां पर माइनस का 12 x square है फिर है यहां पर प्लस का 64 x square और प्लस का 3 x square तो हम इसे 12 x square 64 x square और 3 x square तो यह हो जाएंगे प्लस 84 x square ठीक है फिर सिर्फ x वाला तो यहां पर है 384 तो यह हो गया 204 upon x plus 2 x plus 3 और x plus 5 x plus 6 आंसर तो यह था आज का question उमीद करती हूं आपको अच्छे समझ आया होगा मजीद questions के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ ही अपने class मेर्स एंट फ्रेंड से शेयर भी जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए Allah हाफिज